नमस्कार प्यारे साथियों, Nanak classes Shiv sir YouTube channel पे आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का स्वागत है। आज है 18 दिसंबर और 18 DECEMBER 2023 के जितने भी most important Rajasthan current affairs के क्वेश्चन बनते हैं आज हम उनका डिस्कस करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे विकसित भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत जयपुर से, विजय हजारे ट्रॉफी में राजस्थान का प्रदर्शन और पेपर लीक मामले की जांच के लिए एसआई टीम का गठन किया गया है। किसके नेतृत्व में ये एसआई टीम गठित की गई है जिसमें 50 सदस्य होंगे? करें उस पूरी चर्चा। सबसे पहले सारे विद्यार्थी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे और आपका और हमारा संपर्क इस प्रवाह के साथ बना रहे कि जो आपको Current affairs की क्लासें मिलती है वो निरंतर प्रवाह के साथ मिलती रहे। पहला प्रश्न, विकसित भारत संकल्प यात्रा के बारे में सत्य कथन बताओ। कौन सी यात्रा है? विकसित भारत संकल्प यात्रा। संकल्प लिया है विकसित करना है भारत को 2047 तक। इसके लिए इसका शुभारंभ 16 DECEMBER 2023 को वर्चुअल माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया। राजस्थान से इसकी शुरुआत महारानी कॉलेज जयपुर से शुरू हुआ। यह अभियान 16 DECEMBER 2023 से 26 जनवरी 2024 तक चलेगा। उपयुक्त सभी कथन सही है। तीनों ही बातें पेपर की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। और ये तस्वीर आपके सामने प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी ने दिखा दी है झंडी वर्चुअल माध्यम से जयपुर से। विकसित भारत संकल्प यात्रा रथ यात्रा के माध्यम से पहुंचेगी सभी जिलों में। और जो अभी चुनाव हुए हैं 5 जिलों में, राजस्थान, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, मिजोरम और, अ, छत्तीसगढ़ के अंदर ये रथ यात्राएं निकाली जाएगी। ठीक है, तस्वीर। और ये हमारे नए सीएम भजन लाल जी शर्मा शुरुआत कर दी है इन्होंने। बोले गरीबी को मिटाना है, भ्रष्टाचार को ख़त्म करना है, जो पेपर लीक माफिया है उनको ख़त्म करना है और ये जो गैंगस्टर है इनको ख़त्म करना है। पहला काम यहीं से स्टार्ट किया है। विजय हजारे ट्रॉफी 2023 में राजस्थान किस टीम से हारकर उपविजेता रहा? बहुत बड़ी बात है। दो हज़ार छह सात में, दो हज़ार छह सात में राजस्थान फाइनल में पहुंचा था लेकिन मुंबई से हार गया। और अब की बार 2023 में फिर फाइनल में पहुंचा लेकिन हरियाणा वालों ने फिर हरा दिया हमारे राजस्थान को। हम रहे उपविजेता। क्या रहे? उपविजेता। तस्वीर देखो, हरियाणा और राजस्थान दोनों ऐसी टीम थी जो एक भी मैच नहीं हारी, फाइनल में गई और फाइनल में हरियाणा ने राजस्थान को हरा दिया। सेम वही कंडीशन इसमें ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराया था, भारत अजेय रहा था सभी मैचों के अंदर, फाइनल में हार गया। ठीक है, अब इतना जरूर दिमाग लगा के रखना कि विजय हजारे ट्रॉफी का संबंध क्रिकेट से है। पहली बात तो ये प्रश्न पूछा जाता है। और अपना जो राजस्थान है वो उपविजेता रहा। राजस्थान के कैप्टन जरूर याद रखना, राजस्थान के कप्तान दीपक हुड्डा, नाम सुना है ना? राजस्थान के कप्तान दीपक हुड्डा।
ये कप्तान थे, हालांकि इन्होंने कोई रन नहीं बनाया था फाइनल। राजस्थान के किन सांसदों ने विधायक बनने के बाद लोकसभा सदस्य पद से इस्तीफा दे दिया? सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए राजस्थान में लोकसभा सीट कितनी है, तो आप क्या बताओगे? पच्चीस, पच्चीस है। अभी जो 2019 चुनाव हुए थे, 2019 के अंदर जो चुनाव हुए उसमें 25 सीटों में से 25 सीटों में से 24 तो थी भाजपा के पास और एक सीट थी हनुमान बेनीवाल जी के पास। टोटल कितनी होगी? आरएलपी पार्टी के पास एक, चौबीस भाजपा। अब इन 24 और एक 25 सीटों में से हनुमान बेनीवाल, दिया कुमारी, बाबा बालकनाथ और राज्यवर्धन सिंह राठौड़, एक दो तीन चार ऐसे सांसद थे 25 में से जो विधायक बन चुके हैं और चारों ने इस्तीफा दे दिया। तो अब सीटें बच गई 21, चार खाली हो गई। इनका नियम यह होता है कि चाहे विधानसभा है लोकसभा, कोई भी चुनाव कहीं भी पद खाली हो जाए छह महीने के अंदर चुनाव करवाना होता है। लेकिन अब अठारहवीं लोकसभा के चुनाव है, चुनाव होंगे अप्रैल मई के अंदर, तो छह महीने का अंतर रह नहीं गया, इसलिए इन सीटों पे चुनाव नहीं होंगे, सीधे मुख्य चुनाव होंगे। तो हनुमान बेनीवाल, दिया कुमारी, बाबा बालकनाथ, राज्यवर्धन सिंह राठौड़। अब आपसे पूछे विधायक कहाँ से बने? ये बने झोटवाड़ा से, ठीक है। दिया कुमारी कहाँ से बनी? विद्याधर, विद्याधर नगर से। और सबसे बड़ी जीत दर्ज की थी और इन्हें तो तोहफे में क्या मिला? डिप्टी सीएम का पद। हनुमान बेनीवाल खींवसर से जीत गए, फिक्स है इनका। बाबा बालकनाथ, बाबा बालकनाथ जी तिजारा से जीते, ठीक है, तो ये जीत गए और अब ये विधायक बन गए। अब कितने रह गए? 21। इसके अलावा राज्यसभा सीट, राज्यसभा सीट कितनी है? 10। अब 10 की बात करें तो 6 तो थी कांग्रेस के पास और प्लस 4 थी भाजपा के पास, ठीक है। 10 में से 4 भाजपा के पास, 6 कांग्रेस के पास। अब एक नाम और हम लेते हैं, उनका नाम है किरोड़ी लाल मीणा। किरोड़ी लाल मीणा ये भी सांसद थे, राज्यसभा सांसद थे, ये राज्यसभा सांसद थे भाजपा के। तो इनमें से एक घटा दो, अब भाजपा के 3 रह गए और अगले अब चुनाव होंगे इस सीट पे। आगे 2024 में भी 2-3 सीटें खाली होने जा रही है, ठीक है, डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की और तीन, दो तीन, तो लगभग अभी एक सीट पे चुनाव होना है और तीन, तीन चार सीटों पे राज्य अगले आने वाले छः महीने में राज्यसभा चुनाव होने। तो फिलहाल की कंडीशन दे तो छः कांग्रेस के और तीन भाजपा हो गए, एक सीट खाली होगी। किरोड़ी लाल जी मीणा कहाँ से एमएलए बने हैं ये मुझे कमेंट करके बता देना सारे विद्यार्थी। तो टोटल सांसद पूछे तो चार और पांच ऐसे सांसद थे जो विधायक बन गए पैंतीस में से सीटों में से, पच्चीस और दस पैंतीस, और पांचों ने इस्तीफा दे दिया।
प्रदेश में पेपर लीक की जांच और रोकथाम हेतु किसके नेतृत्व में एसआईटी का गठन किया गया? पहला काम यही किया, टीम गठित कर दी, 50 सदस्यों की टीम है। वीके सिंह, ये देखो वीके सिंह एसआईटी के और Dinesh MN anti gangster task force के इंचार्ज बना दिए इनको, ठीक है, जरूर याद रखना। उमेश मिश्रा राज्य पुलिस, राज्य पुलिस निदेशक है। राजस्थान के पुलिस महानिदेशक कौन है? महानिदेशक DGP Umesh Mishra. Biju George Joseph Jaipur commissioner है, जयपुर के कमिश्नर। रविदत्त गौड़ जोधपुर के कमिश्नर हैं, जोधपुर कमिश्नर। दो रा-, दो शहर है ना जहाँ कमिश्नर रेट प्रणाली लागू है अपने, जयपुर जोधपुर में, कोटा में प्रस्तावित है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के ओएसडी कौन नियुक्त हुए हैं? तो भाई ध्यान रखना, पहले शिवचरण शर्मा का नाम आया था लेकिन शपथ लेने के बाद बदल गए, ठीक है, और किसको बना दिया? योगेश श्रीवास्तव को बना दिया। तो शिवचरण जी शर्मा आपने पढ़ा था, लेकिन अब इसको जहां भी आपने नोट्स वगैरह बनाए उसको काट देना। वीनू गुप्ता रेरा की चेयरमैन बनी है, रेरा की चेयरमैन। और अल्पना कटेजा राजस्थान विश्वविद्यालय की कुलपति। सड़सठवीं राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता के लिए राजस्थान अंडर 17 टीम की कोच बनाई गई सरिता धायल का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? तो सरिता धायल का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? झुंझुनू जिले से। कौन से? झुंझुनू जिले से। झुंझुनू जिले से एक खिलाड़ी का नाम जरूर याद रखना, संदीप चौधरी। संदीप चौधरी जो क्या फेंकते हैं? भाला फेंकते हैं। क्या फेंकते हैं? भाला। और झुंझुनू जिले से अलग, झुंझुनू प्लस सीकर, इन दोनों जिलों से एक अलग जिला हुआ जिसका नाम है नीम का थाना। कौन सा? नीम का थाना नया जिला बना। ये भी आपको याद रखना। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण पुरस्कार 2022 के बारे में सत्य कथन बताओ। स्वच्छ भारत मिशन राजस्थान को विभिन्न श्रेणियों में 6 पुरस्कार मिले, बिल्कुल सही है। उदयपुर को प्रदेश में प्रथम जबकि देश में 60वां स्थान मिला, ये भी सही है। राष्ट्रीय फिल्म प्रतियोगिता में ग्राम पंचायत रामनगर बूंदी को प्रथम पुरस्कार मिला, ये भी सही है। उपयुक्त सभी सत्य है। अब राजस्थान की रैंकिंग देखें तो स्मार्ट सिटी में, स्मार्ट सिटी रैंकिंग में देखें राजस्थान तीसरे स्थान पे है, तीसरा स्थान है। अगर गरीबी सूचकांक देखें तो राजस्थान का 8वां स्थान है। अगर हम फूड सेफ्टी की बात करें तो 8वां स्थान है। अगर हम खाद्य सुरक्षा की बात करें, खाद्य सुरक्षा रैंकिंग की, तो 15वां स्थान है। अगर हम बेरोजगारी प्लस भ्रष्टाचार की बात करें तो हम दूसरे स्थान पे हैं। आर्थिक विकास दर की बात करें, आर्थिक विकास दर की बात करें तो भी हमारा आंध्र प्रदेश के बाद दूसरा स्थान है। और ठीक है, ये मुख्य मुख्य आपको रैंक मैंने बता दी जो एग्जाम में पूछी जाती है। और इसका test quiz Telegram Nanak classes Shiv sir में मिल जाता है, क्विज शाम को मिलती मिलती है। और इसका टेस्ट कोई विद्यार्थी अगर लगाना चाहता है डेली तो Nanak Classes App में जाओ, मात्र सौ रुपये की टेस्ट सीरीज है, जनवरी से दिसंबर 2023 की। डेली टेस्ट मिलेंगे, वीकली टेस्ट मिलेंगे, मंथली टेस्ट मिलेंगे और मंथली पीडीएफ मिलेगी, प्रिंट निकाल के पूरे फैक्ट के साथ आप पढ़ सकते हो। और उसके बाद में हमारी बुक आ रही है, बुक पूरे साल की जनवरी से दिसंबर की बुक आ चुकी है, ऑफलाइन लगभग संपूर्ण राजस्थान में उपलब्ध है, बड़े बड़े जो बुक स्टोर है वहाँ पे। अगर ऑनलाइन मंगाना चाहते हो तो अस्सी पाँच सौ बाईस अस्सी अस्सी पाँच सौ अस्सी बाईस डबल जीरो एक इस नंबर पे एक सौ पैंतीस रुपये पे करके स्क्रीनशॉट डाल देना और अपना एड्रेस लिखा देना, बुक आपके पास पहुंच जाएगी। बस निरंतर अध्ययन करो, मेहनत करो, निश्चित आपको सफलता मिलेगी। एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ के जाता हूं, इसका जवाब मुझे कमेंट करके दे देना। क्वेश्चन आपके लिए क्या है? राजस्थान विधानसभा के वर्तमान नए स्पीकर बने हैं। इसका जवाब सारे विद्यार्थी मुझे कमेंट करके बताना। हालांकि कम्युनिटी के अंदर ये मैंने क्वेश्चन डाला भी था और आपने इसको भी देखा भी था। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे और हम निरंतर इस प्रकार की क्लासें लेते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।